दोस्तों स्वागत है आपका हमारे इस Youtube Channel में। मैं आपका दोस्त Gaurav Kumar Gupta. दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसे app के बारे में बताने वाला हूं जिसके जरिए आप बहुत अच्छे खासे मज़े उड़ा सकते हो और ये बहुत ही इंटरेस्टिंग app है। मैं 100% आपको दावे के साथ बोलता हूं कि यदि आपने इस वीडियो को देख लिया, इस app के काम को देख लिया, तो आप 100% इसको डाउनलोड कर लोगे। और यदि आप इसको डाउनलोड कर लेते हो और इसको यूज करोगे तो आपका दोस्त भी बोलेगा भाई ये कैसे कर लेता है, तो प्लीज़ मुझे भी बता। तो ये काफ़ी अच्छा app है क्योंकि इसमें बहुत अच्छे अच्छे gesture हैं और इसमें शॉर्टकट बहुत अच्छे मस्त मस्त हैं, तो आप इसको यूज करो। तो चलिए देख लेते हैं कि इसका क्या काम है, इसको कैसे यूज करना है। मैंने तो इसकी बहुत तारीफ़ कर दी, तो चलिए देख लेते हैं कि ये कैसे काम करता है।
मेरी वाली डिंग डंग डिंग डंग डिंग डंग डिंग डंग डिंग डंग करती है। ये मेरी वाली डिंग डंग डिंग डंग डिंग डंग डिंग डंग डिंग डंग करती है।
तो दोस्तों चलिए देख लेते हैं इस app के काम को। तो देखो इस app को मैं, मैंने टैप किया, ठीक है, यानी एक क्लिक किया। अब यहाँ पे मैंने सेटिंग करी है कि मैं एन टाइप करूँगा तो मेरी गर्लफ्रेंड की व्हाट्सअप की सेटिंग ऑन हो जाएगी। तो मैंने यहाँ पे देखो एन टाइप किया तो यहाँ पे जो मैं व्हाट्सअप में गर्लफ्रेंड से बात करता हूँ तो ये यहाँ पे ओपन हो गया, ठीक है। अब यदि मैं चाहता हूँ इसके पास कॉल करना तो मैंने सेटिंग करी है कि सी जब मैं टाइप करूँ तो यहाँ पे उसके पास कॉल लग जाए। तो मैंने सी टाइप किया तो देखो उसके पास कॉल लग जा रहा है। उस ये पूछ रहा है कि सिम वन से लगाना है या सिम टू से, तो मैंने सिम वन से सेलेक्ट किया तो ये देखो उसके पास कॉल लग रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे यदि देखूं तो बहुत सारे आप gesture यहाँ पे सेट कर सकते हो, यानी एफ टाइप करूं तो Facebook ओपन हो जाए, डब्लू टाइप करूं तो व्हाट्सअप ओपन हो जाए, बाई टाइप करूं तो यूट्यूब ओपन हो जाए, और जो भी आप सेटिंग करना चाहते हैं बहुत सारी सेटिंग है तो मैं आपको दिखा देता हूं। तो इस app को ओपन करते हैं। अब देखो यहाँ पे बहुत सारी सेटिंग कर सकते हैं, यानी एम टाइप करो तो मैप ओपन हो जाए। तो चलो यदि आप कुछ नया करना चाहते हो तो यहाँ पे देखो प्लस का निशान है, इसको क्लिक करना है। इसको क्लिक करने के बाद चलिए एक बार व्हाट्सअप की तरफ ही देख लेते हैं। तो ये ओपन व्हाट्सअप कन्वर्सेशन, इसको क्लिक करना है, ठीक है। अब यहाँ पे आप जिसको चाहो उसको सेलेक्ट कर सकते हो। तो चलो मैं इनको सेलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। इनको सेलेक्ट किया, अब नेक्स्ट पे क्लिक करना है, ठीक है। तो ये हमने नेक्स्ट सेलेक्ट किया। अब मैं चाहता हूँ कि जी जब मैं टाइप करूँ तो इनका ओपन हो जाए चैट, तो फिर से नेक्स्ट करना है और फिर से जी टाइप करना है। तीन बार यहाँ पे हमको करना पड़ता है और फिर से हमने जी टाइप किया और हमको करना है डन, ठीक है। अब यदि हम इस पे टाइप करते हैं तो यहाँ पे जब हम जी टाइप करेंगे तो इनका चैट यहाँ पे देखो ओपन हो जा रहा है। तो ये सारी चीज़ें हैं। अब और मैं आपको दिखा देता हूँ, इसमें और कुछ सेटिंग है। तो यहाँ पे प्लस पे निशान, प्लस पे क्लिक किया तो यहाँ पे कॉल्स पे क्लिक कर सकते हो, स्विच सिस्टम, यानी आप चाहते हो कि मैं ये टाइप करूँ तो हमारा mobile ऑफ हो जाए, है ना। बहुत सारी सेटिंग यहाँ पे कर सकते हो। अनलॉक कर सकते हो, यानी मैं यू टाइप करूँ तो अनलॉक हो जाए। जो भी आप सेटिंग करना चाहते हो तो बहुत सारी सेटिंग यहाँ पे है। अब मैं बैक जाता हूँ, यहाँ पे एक देखो ये थ्री लाइन्स है, इसको क्लिक करना है आपको। और सेटिंग्स पे जाओ तो यहाँ पे और बहुत सारी सेटिंग्स है आपको मिल जाएंगी।
तो यहाँ पे मैं कुछ आपको बता देता हूँ, जैसे यहाँ पे जो आइकन दिख रहा है इस आइकन को भी आप बदल सकते हो। जैसे मैं इस रेड कलर के चाहते हो तो इसको सेलेक्ट किया, या फिर जो भी चाहो तो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। अब इसके बाद यदि आप इस आइकन का साइज बदलना चाहते हो तो भी यहाँ पे सेटिंग कर सकते हो कि इसकी साइज कितनी हो, तो उस हिसाब से आप इसकी साइज बदल सकते हो, ठीक है। तो ये आप बदल सकते हो और यहाँ जनरल सेटिंग काफ़ी सारी कर सकते हो। यानी देखो मैं यहाँ पे यदि कुछ भी करता हूँ तो देखो जैसे यहाँ जी, तो ये रेड कलर का दिख रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे हम इसका कलर भी डिसाइड कर सकते हैं। तो कलर सेटिंग करने के लिए यहाँ पे देखो इसको क्लिक करना है और यहाँ पे जो भी आप सेटिंग करोगे, ठीक है, जैसे ये ब्लू मैंने कर दिया और ये सेलेक्ट किया। अब इसको करेंगे तो जो भी हम यहाँ पे टाइप करेंगे वो ब्लू कलर का टाइप होगा। तो ये बहुत अच्छी सेटिंग है और, और काफ़ी सारी सेटिंग है, आप इसको देख सकते हो। तो आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो चलिए आपको मैं बता देता हूँ कि ये app आपको, आपको कैसे डाउनलोड करना है। तो मैं डिस्क्रिप्शन में मैंने इसकी लिंक दी है, तो आप इसको वहाँ से डाउनलोड कर सकते हो, या फिर आपको प्ले स्टोर में जाना है और आपको यहाँ पे सर्च करना है finger, ठीक है। तो finger जैसे ही सर्च करते हो आप, ये देखो पहला ही है, तो इसको आप इंस्टॉल कर लीजिए। तो दोस्तों मुझे पता है कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी, और यदि आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इस वीडियो को आप अपने दोस्तों के साथ भी जरूर शेयर करें और इस चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब करें। Thank you so much friends.